हाई गाईज तो आपने देखा कि हमने सबसे सूरत से निकले उसके बाद हम गए कवमुक जाने के बाद हम गए महल डांग महल और वहीं डांग जिले में महल के बाजु में 16 किलोमेटर दूर सबरी धाम आया हुआ है तो हम जा रहे हैं सबरी धाम तो चलिए आप भी हमारे नजारे कूप सूरत इस सहरा क्या देखो नदी पयल पोध़े देखते हुए हमारे सफर में आप सब बने रहे हैं हम चल रहे हैं सबरी धामcke का किया करती थी रोच सुब हर उठके मातंगरुषिक और उसके बाद मातंगरू से एकदम प्रसंद हो गए और जब उन्हें पता चला कि सबरी माता ने रोज उनके आस्रम की साप सफाई करते हैं तब उन्होंने सबरी माता को आसीरवा दिया कि आपको राम दर्शंदे में अवस्य आएंगे और सबरी माता राद देखते रहे देखते रहे और एक बार राम आए और उनके हाथों से भ ये सबरी धाम पड़ता है हाई गैस तो अब हम आ चुके हैं सबरी धाम देखिए पहले हम गए गौमुक इसके बाद हम गए महर डांगर और उसके बाद अब हम आए हैं सबरी धाम तदेके ये मैरी पीड़ी सबरी दाम इप ओर बारी साथ तो गाइस अब मंदीर के परिस्तर में होते हुए हम सब्रीद हम मंदीर में प्रविश्च करने जा रहे हैं तो देखिए आप भी हमारे साथ बने रहे हैं देखिए ये मंदीर अब सब्रीधाम के दर्शन हो चुके और अब हम जा रहे हैं अपने फिर ग़ियों 30 अलिए तो चलिए आसा करते हूं मेरे डानग जिले का सफर आपको बहुत ज्यादा पसंद आया होगा तो गाइस आप सब के सपोर्ट की मुझे बहुत जादा जरूरत है अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो मेरे वीडियो को सेर कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए आप सब का धन्यवाद